जब भारत 1974 में परमानू परिच्छन किया तो परिच्छन सफल नहीं हो पाया और साथ ही पूरी दुनिया को ये पता चल गया कि भारत परमानू परिच्छन किया है जिसके बाद अमेरिका सहित कई देश भारत को धमकियां देने लगा साथ ही अमेरिका भारत में कुछ साल बाद अपने सेटेलाइट को भी छोड़ दिया ताकि वो भारत के उपर अपने सेटेलाइट के जरीए पूरी तरह से नजर बनाए रखे जिसे नजर में रखते हुए 9 माई और 11 माई 1998 को पोखरान में टोटल 5 परमानु बम को फोड़ा गया और हमारा परमानु परीच्छन 100% सफल हो गया